हलो गाईज, वोलकम तो आचानल, पनेशय फ़क, कॉंपुटेट्व एग्जामनेशन, आपको कैसे काउंट करना है, वो आपको मैं बहुत इजी ट्रिक देने वाली हूँ, वो ट्रिक से आपको ना काउंटिक फिगर में कभी दिक्कत तो आने वाली तो नहीं है और इसका पार्ट 2 और पार्ट 3 भी आने वाले है, यानि moderate level of counting figure and very hard level of counting figure, राइट, ये आपके लिए कौंसे कौंसे examinations के लिए useful है, बोले तो जहाँ जहाँ reasoning पूछा जाता है, वहाँ ये क्या हो जाता है, useful हो जाता है, आपके SSE examination में तो reasoning पूछा जाता है, तो इसके लिए useful ह examinations and all state level examinations में भी reasoning पूछा जाता है, तो ये सारे examinations के लिए useful है, तो हम बहुत easily पढ़ने वाले है, इसको आपको ये सेशन देखने के बाद, आपको counting figure में जो basics होते है, उसका आपको बहुत strong हो जाता है, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, तो चिड़े स्टार्ट करते हैं, सब पहले अगर हमारे चैनल को अभी तिक सब्स्राइब नहीं किया, तो सब्स्राइब का लीजिए, तो यहाँ पे first हम पढ़ने वाले है triangle, triangle पढ़ते हैं हम पहले, so यहाँ से देखो, यहाँ पे, इसमें हमको only one triangle है, यहाँ पे, इसमें तो कुछ दिक्कत नहीं है ना, only one triangle है और इसमें देखो, इस टाइप का हमको दिक रहा है, तो इसको कितने triangles है इसमें, हमने देखा है तो इसमें कितने triangles है, हमको तो दो triangles दिक रहे हैं, तो हमने क्या क्या यह वाला trick के साथ करने वाले है, बहुती easy trick है, इसके साथ हम सारे triangles जो है count करने वाले है, यहाँ पे दे तीन ट्राइंगल्स यह हो गया आपका ट्रिक इसी ट्रिक को लेकर हम सारे ट्राइंगल्स को काउंट करने वाले हैं इसमें हो जाते हैं तीन ट्राइंगल्स राइट तो चलिए देखते हैं next one so यहाँ पर कितने triangles है इसमें चलिए count करते हैं वह वाला trick यूज करके यहाँ पर देखो one two and three so इसमें count करते हैं तो three plus two five five plus one हो जाता six यानि इसमें है आपके six triangles आपको समझ में आ रहा है ना बहुत easy है counting figure को आप को अब से कोई दिक्कत ही नहीं होने वाला है तो छेलिए देखते है next one यहाँ पर देखो इसमें कितने triangle है ना चलिए count करते है यहाँ पर देखो one two three and four so 22 three and 4. 16 race जिसमें कितने है 4 plus three seven eight nine ten so इसमें आपको हो जाते है कितने 10 triangles जो है इसमें है PROD- इसमें कितने the two. यहाँ यह पर देखो इसमें तो हो गया 2 triangle दो इसमें कीसे करना है अब बहुत सारे triangle आगए इसमें बहुत सारे lines है तो आपको एक चीज यात कर लेए कितने lines है उतने triangle से समझ रहा है बहूत तो चलिए देखते है next triangle यहाँ पर next triangle में देखो यहाँ पर कितने lines है 1, 2, 3, 4 4 lines है यानि इसमें है 4 triangles तो चलिए देखते हैं next one यहाँ पर next one देखो इसको कैसे count करेंगे यह भी बहुत easy है तो चलिए count करते हैं यहाँ पर देखो यह वाला line है, line का मतलब जितने triangles आपके नीचे बन रहे हैं उतने ही triangles जो है आपके उपर बन जाते है राइट, so यहाँ पर देखो कैसे count करते हैं यहाँ पर 1, 2, 3, 4, so यहाँ पर भी लिख लेते हैं 1, 2, 3, and 4, so यहाँ पर 4 प्लस 3 कितना हो जाते हैं 7, 8, 9, 10, so यहाँ से 10 बन रहे हैं, तो यहाँ से भी 10 बनेंगे, so इसका मतलब इसमें है 20 triangles, right, so आपको समझ में आ रहा है ना, बहुत सिंपल है, तो यह लिए देखते हैं, next one, यहाँ पर next one देखो, so इसमें कितने triangles हैं, same ऐसे count करेंगे, यहाँ पर देखो 1 हो जाएगा, 2, 3, 4, so इसमें भी 4 आजाते, इसमें भी 4 आजाते, so यहाँ पर भी 10 आजाता, यहाँ पर भी 10 आजाता, so यहाँ पर भी 10 आजाता, right, so यहाँ पर कितने triangles हैं, इसमें 30 triangles जो हैं, यह फिगर में आपको अवेलबल है, right, so चलिए देखते हैं, next one, यहाँ पर next one देखो, so अभी तो line थोड़ा इस तरफ दूसरा line है इस तरफ थोड़ा दूसरा line है तो इसको किसे करना है तो चले करते हैं यहाँ पर देखो पहले यह वाला करते हैं बड़ा वाला triangles 1 2 3 4 पहले तो यह 10 आगया हमको हां की नहीं 4 plus 3 plus 2 and plus 1 किया तो हमको यहाँ से 10 आगया सो हमने क्या किया यहाँ पर 1 2 1 plus 2 हो जाता 3 सो यहाँ पर 1 plus 2 हो गया 3 सो यहाँ पर 3 plus 3 किया तो 6 आगया यानि 10 plus 6 किया तो हमको आजाता 16 यानि इसमें जो है 16 triangles अवेलेबले राइट तो चले यह देखता है next and so यह बहुत हाड वाला दिख रहा होगा बट बहुत easy है इसको बह बहुत ही simple है बस ऐसे ही count करने है हमको 1 and 2 3 4 5 6 तो अब इसको count करो कितने हो जाते 5 plus 5 plus 6 11 11 plus 4 हो गया हमारा 15 18 19 20 and 21 नहींट वह से हमको आगे कितने 21 उन यहां पर ह है so how much is? 1, 2, 3, so how much is it? 3 plus 2 is 5 यानि 6 2 6 2, 3, यहां पर 6 हो गया, यह 12 काउंट कर लेते हम यहां से, 12, then यहां पर देखो, 1 and 2, कितने हो गया, यहां पर 3 हो गया, यहां पर देखो यह पूरा लाइन है यहां पर 6 है तो यहां पर 26 होते है यानि यह भी हो जाता 21 यहां पर यह वाला 3 यह सब को count करेंगे तो यहां पर 3, 4, 5, 6, 7 आ गया यहां पर 7 यहां पर 2 प्लस 2, 4, 5 तो 57 जो है हमको आ गया यानि इसमें जो है आपको 57 triangles are available है आपको समझ में आया ना बस numbering करनी है उनको plus कर दीने है तो चैथे देखते है नेक्स यहां पर next one देखो इसमें कितने triangles है यहालो है आपका triangle number 1 और यह हो गया आपका triangle number 2 इसमें तो दो triangles हो गया कुछ भी दिक्कत नहीं है तो चैथे देखते हैं next one यहांपर देखो कभी भी 2 से भी ज्यादा triangles आपके closed finger के अंदर कितने भी triangles बनते हैं यानि 2 से भी ज्यादा तब क्या करेंगे हम करते हैं into 2 तो आप इसको count करते कितने हैं 1 हो गया 2, 3 and 4 हो गया अभी क्या करते हैं 4 into 2 करते हैं तो हमको आ जाता 8 यानि इसका मतलब है इसमें 8 triangles जो है available है तो चलिए देखता है next one इसमें भी count करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 triangles है इसमें 6 into 2 क्या तो हमको कितना आ जाता 12 इसका मतलब इसमें है 12 triangles तो चलिए देखता है next one यहाँ पर next one देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 यहाँ से हमको कितने बन रहे है 8 बन रहे है तो हम क्या करते है closed figure के अंदे triangle से 18 into 2 किया तो हमको आ जाता कितना 16 आ जाता राइट इसमें आपको 16 triangles जो है available है तो चलिए देखता है अभी तो हमारा triangle कतम हुआ square का जो basics है वो करेंगे basic से आपको square कैसे count करनी है तो यहाँ पे देखो इसमें तो 1 square है इसमें तो कोई दिक्रत नहीं है next वाला देखो इसमें कितने triangles है चलिए इसका भी एक trick है बहुत simple trick है इसमें आपको बहुत easily count कर सकते है यहाँ पे 1 लिग लिए यहाँ पे 2 है इस तरफ भी 2 है इस तरफ 2 है इस तरफ 2 है तो हमने क्या किया यहाँ पे देखो 1 square किया 2 square किया तो हमको कितना आ जाता है 1 plus 4 किया तो हमको आ गया 5 यानि इसमें जो है 5 squares है तो चलिए देखते है next one यहाँ पे देखो तोड़ा बड़ा वाला है तो इसको कैसे करते है तो यहाँ पे देखो 1, 2, 3 and 4 किया अभी 2, 3 and 4 आ गया तो अभी हम क्या करते है यह देखो 4 का and 4 का पेर बन रही है 3 का 3, 2 का 2 and 1 तो यहाँ पे देखो 1 square plus 2 square plus 3 square plus 4 square कर लेते तो यहाँ पे कितना आ जाता 1 plus 4 plus 9 plus 16 16 plus 9 25 25 plus 4 29 and 30 हो जाते तो इसमें आपको 30 squares जो है अवेलेबले राइट यह आपको बहुत ईजीली समझ में आ रहा ही है तो चेलिए देखते है next यहाँ पे next क्या है तो इसमें भी आपको squares ही count करनी है तो count करते हैं यहाँ पे देखो 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पे 5 यहाँ पे 2, 3 and 4 यहाँ पे देखो यहाँ पे only 4 है यहाँ पे 5 है अभी तो pair नहीं पन रही है तो square कैसे करते हैं तो इसका करने का अगलग तरीका है तो यहाँ पे देखो 4 into 5 कर लेते हैं पहले 4 into 5 किया तो हमको आजाता है 24, 5 is a 20 right then 3 into 4 किया 3, 4 is a 12 आगया then 2, 3 is a कितना आजाता है 6 आगया यहाँ पे and यहाँ पे बच्छा 1 and 2 1 into 2 किया है तो कितना आजाता है 2 आगया so इस सब को count करो कितना आजाता 6, 7, 8, 9, 10, 10 आगया यहाँ पे and यहाँ पे 2, 3, 4 so इसमें 40 आगया यानि इसमें हो गया आपके कितने स्क्वार्स है इसमें 40 स्क्वार्स जो है समझ रहो ना जब पेर्स में बनती है तो स्क्वार कर लेते जब पेर्स नहीं बन रहे है तो हम इंटू कर लेते है समझ रहो ना बहुत ही इजी है दियान से देखो so देखो next वाले देखते है यहाँ पे so यहाँ पे देखो आपको तो पता है इतमें 5 स्क्वार्स होते है यहाँ पे 1, 2 यहाँ पे हमने क्या क्या 1 स्क्वार प्लस 2 स्क्वार क्या तो कितना आ जाता 1 प्लस 4 क्या तो हमको आ गया 5 अभी इसमें तो 5 है हमको पता है अभी इसमें देखो इसमें कितने ट्राइंगल होते है यह वाले में so इसमें B जो है 5 है और एक extra square जो है यह बन गया so इसमें हो जाते है आपके 6 square समझ रहा न इसमें 5 है इसमें 5 square है इसमें है 6 square तो छेले देखते है अभी हमारा triangle and square होगा हम rectangle पढ़ते है rectangle ही बहुत easy है इसे ही count करना है तो यहाँ पर 1 rectangle ही है तो बहुत easy है तो छेले देखते हैं इसमें कितने rectangles है इसको केसे count करना है, देखो हमने triangle count किया, square count किया भी rectangle का भी count करने का अलग तरीका है, यहाँ पे देखो यहाँ पे 1 है, 2 है हमने क्या-क्या plus लगा दिया इसमें कितने है, 3 rectangle जो है, इसमें है, राइट तो यहाँ पे next वाला देखो तो यहाँ पर देखो कितने rectangles है इसमें तो यहाँ पर ऐसे count करना है 1, यहाँ पर 2 यहाँ पर 2 आगया, right तो अभी क्या करते हैं, यहाँ पर plus लगा दिया यहाँ पर plus लगा दिया तो यहाँ पर 1 plus 2 कितना हो जाएगा यहाँ पर 3, यहाँ पर 1 plus 2 तो यह हो गया 3, अभी क्या करते हैं, 3, दोनों 3 आगे, 3 into 3 कर लिया, तो हमको आजाता 9, यनि इसमें 9 rectangles जो है, available है, तो चलिए देखते हैं, next, इस rectangle कैसे count करते हैं, इसमें कितने rectangles हैं, तो चलिए count करते हैं, ये भी बहुत easy है, कुछ tension की बात नहीं है, यहां पर देखो, ब यहां पर देखो, 5 plus 4, 11, 11 plus, sorry, 5 plus 4, 9, 10, 11, 12 आगया, 13, 14, 15, यहां पर हमको आगया 15, यहां से 15 आगया, यहां से 10 आगया, यहां से 10 आगया, तो हम क्या करते हैं, 10 into 15 करते हैं, तो हमको आजाता 150, यहां पर हमको 150 rectangles जो है, इस figure में available है, समझ रहो ना, बस प्लैस करनी है, rows and columns को, यहां से 15 into 10 किया, तो हमको आजाता 150, राइट, इसी तरह दूसरा वाला देखते हैं, इसमें कितने rectangles है, तो चलिए, काउंट करते हैं, यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, यहां पर बस प्लैस करनी है, 5 plus 4, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, यहां इसमें जो है, आपको 15 rectangles जो है, बस प्लैस 1, तो अभी देखो, यह वाला तोड़ा बड़ा rectangle है, तो इसको count करते हैं, यह भी बहुत easy है, कुछ tension की बात नहीं, यहां पर देखो, 1, 2, 3, 4, and 5, यहां से count करते हैं, 1, 2, 3, 4, and 5, यह हो जाता है, आपका 6th one, राइट, यह वाला count करो, कितने हो जाते हैं, 15, यहां से 15 यहां पर 15, 15 के बाद, plus 6, कितना हो जाता, 15 plus 6 हो गया, आपका 21, से राइट, so 21 and 15 है, 21 plus 15 कर देते हैं, कितना हो जाता, 6 and 36 हो गया, यहां से, 36 हो गया, बट क्या हुआ, यहां पर दो, जो है, हमने इस column को, color change कर लेती हूं, इस column को जो है, हमने 2 बार count किया, यह नहीं, हम क्या करते है, minus 1 कर लेते हैं, यहां से, right, तो हमको आजाता, कितना 35, so इसमें जो है, आपको 35 rectangles है, समझ रहो ना, so इसमें जो है, आपको 35 rectangles है, तो यहां पर देखो, इसी type का है, बट इसमें जो है, यह वाला extra लगा दिया, right, so इसमें, यहां से, यहां तक हमको कितने आ है, तो हमको कितना आ जाए, 45 बट यह वाला हमने दो बार count किया, minus 1 कर लेते हैं, कितना आ जाता, 44, right, so इसमें आपको 44 rectangles available, right, आपको समझ में आ रहा है, बहुत easy है, तो चलिए देखता है, next one, यह देखो, इसमें हमको rectangles count करने हैं, तो यहां पर यह triangle क्या करती है, इसको card यहां पर प्लस लगा दो, यहां पर प्लस लगा दो, यहां से हमको आ जाता है, यहां से हमको 3, यहां से आ जाता हमको 3, हमने क्या 3, तो 9 आ गया, right, so इसमें 9 rectangles available, right, आप समझ रहा हो, इससे हमारे counting figures, जो basic counting figures, जो है, सारे मैंने आपको पढ़ा दिया है, right, next जो आने वाला वीडियो है, उसमें तोड़ा moderate level का basic counting, जो हम करेंगे, basic counting के बाद, right, so आपको यह session पसंद आती है, केसे लगा, मुझे कमेंट करके बिलकुल बताइए, and feel free to comment, okay, please comment, केसे लगा, आपको यह, right, and thank you so much for watching, bye-bye.